तो फ्रेंट्स मैं हूँ धरमेदर आप देख रहे हैं ओलाइन फ्रीज स्टडी इडिप चैनल फ्रेंट्स इस वीडियो में देखने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्डन कोशन जो की रहेंगे तो फ्रेंट्स स्टार्ट करते हैं वीडियो को और स्टार्ट करने इस पहले हमें हमीशा बताते हैं आपको अगर आप मैट जीके जीएस रीजिंग करन्ट फिर जैसी अगर वीडियोस आप देखना चाहते हैं तो ऑनलाइन फ्री स्टडी की यह प्लेलिस्ट हैं अपर जाकर देखेगा और उन वीडियोस के अगर आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो वहां पर आपको टेलिग्राम का एक ग्रूप मिलेगा तो उसे जॉइन कीजिए वहां पर आपको सारी सारी PDF मिल जाती हैं और बहुत सारी वीडियोस मिलती रहीती हैं फ्रेंट्स जो आपको ह देखेंगे लेकिन आपको इसके कमेंट करने होंगे कि इस वीडियो का इस आंसर का क्या इस कोशिंट का क्या आंसर है तो देखिए पहला कोशिंट है आपके लिए ALP 2 के लिए है बागी फ्रेंट सभी के लिए questions है लेकिन RRB ALP के भी है RRB के है और जो आपके SSC label के है उसके भी question है तो फ्रेंट पुरा question पढ़िए question पढ़ने के आद आपको कतन दियो है वो निसकर्स दियो है उनके according आप answer लगा सकते हैं तो बताईए इसका answer क्या होने वाला है question number first का आप मुझे comment करके बताईएगा क्या होने वाला है आपको कतन पढ़िए कतन पढ़ने के बाद आपको निसकर्स दियो है निसकर्स मैंसे आपका answer क्या होने वाला है तो answer होने वाला है C यानि कि केबल आपका पहला और तीसरा कतन जो है वो सही है यानि कुछ हारा काला है और कुछ काला जो है पीला नहीं है Question number second देखेंगे friends तो देखें यदि किसी बस्तू का बजन जो है 60 kg है तो चंदर्मा पर उसका बजन क्या होगा Newton में बताना है 60 Newton, 600 Newton, 98 Newton या फिर 10 Newton तो friends आपको पता है कि जो बजन होता है वो कम हो जाता है क्या हो जाता है चंदर्मा पर जाने पर जो बजन हो जाता है कितना हो जाता है अगर आपको पता है कितना percent या कितना प्रतिसत कम हो जाता है तो friends इसका answer आप दे सकते हैं तो इसका answer में वाला C यानि की 98 Newton हो जाएगा आगे देखेंगे question number 3 Global Startup Eco-System 72 में भारत का इस्थान क्या था? भारत का इस्थान बताना है आपको 10 वा, 101 वा, 39 वा, 37 वा या 56 वा तो friends comment करना ज़रूरी इसलिए है क्योंकि आपके लिए बहुत ही important questions है अगर RRB, ELP का आप exam देने वाले हैं RPF का देने वाले हैं या फिर SSC के लिए आप तयारी कर रहे हैं या RPF के लिए तयारी कर रहे हैं और जितने भी All India के exam है उनके लिए भी ये video applicable है तो आगे answer option number 3 थार्ट यानि कि option number C निदित्व करता है बिकर्ण पेमाना, समतल पेमाना, सर्वेक्षण पेमाना या वनेर पेमाना आप cancer option number C सर्वेक्षण पेमाना अगला question देखेंगे friends देखेगा अब ये फिर से लिए आपको कतन आ गया है जरूत आपको सारा कतन पढ़ना है उसके बाद इसका answer देना है friends option है आपका A, B, C और D तो friends पुरा question पढ़िएगा आराम से इस परकायर questions आते हैं आपको पता है और कई बार आचुके exam से तो previous air questions भी है और expected question है तो friends इसका answer है option number A क्या रहेगा? option number A इसका answer रहेगा friends दिखेगा जिसको भी अगर लग रहा है कि थोड़ा time से है तो वीडियो को push कीजे उसके बाद comment मैं जरूर डालिएगा आपको अगर answer आता है तो comment कीजे नहीं आता है तो wait कीजे पुरी दिक्कत नहीं है friends और comment करना जरूरी है आगे दिखेंगे question गुद्वा कर्शन का नियम काव को लागू होता है गुद्वा कर्शन का नियम कैसे लागू होता है किनी A, B, C और D किनी दो बस्तूओं की जोड़ी पर प्रद्वी और चंद्रवा सूरे के चारों तरफ ग्रह प्रदवी और प्रदवी के उपर की बस्तूओं पर तो friends बताना है क्या नियम के according बताना है यह आपका आंसर है ए यानि गुर्तवा कर्शन का नियम जो है किनी दो बस्तूओं की जोडी को लागू होता है किसको जोडी पर लागू होता है आगे देखते हैं अब आपको कतन प कक्षा में सभी बिद्यारती बुद्धिमान है और दूसरा है कौशिक बुद्धिमान नहीं है तो friends यहाँ पर सभी सभी चीजें आपको साब सब दिख रही है option A, B, C और D तो इस concern में वाला है A यानि कि कौशिक मेरी कक्षा का बिद्यारती नहीं है simple था है उसने बोला है पहली कतन बोला है मेरी कक्षा में सभी बिद्यारती बुद्धिमान है मतलब सभी बिद्यारती में भी और सभी बिद्यारती बुद्धिमान है लेकिन उसने एक कमेंट जो का है कॉसिक बुद्धिमा नहीं है तो इसका मतलब युगा कॉसिक जो है वो मेरी क्लास का ब्यक्ति या बिद्यारती नहीं हो सकता कोशन अगला कोशन देखेंगे 19 बाग भारत रूस बार्सिक दुई पक्षी है सिकर संबेलन कहां आयत किया गया था तो सेंट, पिटर्स, वर्ग, मॉस्को, नहीं दिल्ली, चैन नहीं तो A, B, C और D सारे उप्षिन आपके पास हैं पदेगा क्या अंसर होने वाला आपका इसका उप्षिन नमबर C जो है नहीं दिल्ली में आपक है, किया गया था, या किया गया है तो भारत-रूस, भारत-थाइलेंड, भारत-थाइलेंड, यू-ए-स showcase या भारत-और जापन तो आंशर है आपका फरेंड्स दीखिए, आंशर पता है, कोई दिक्कत नहीं है लेकिन ये बहुत अच्छे questions है friends और आपके expected question है answer option number D भारत और जापन आगे देखेंगे गती के दूसरे नियम के अनुसार बल निम्ण में से सीधे अनुपातिक है किसके अनुपातिक है सीधे तो घनत्व के आयतन के तौरण के या इन में से कोई नहीं friends आपको ऐसे question आएंगे GS के question ऐसे आते हैं और पहले भी आ चुके हैं तो answer है आपका option number C तौरण के समानुपातिक होता है अगला question देखेंगे निम्ण में से किस बिस्व संगठन ने 7 नमबर 12 को दिवा दिवाली मनाने के लिए दिया टिकेट जारी किया दिया टिकेट जारी किया बिस्व वैंग सेयुक्त राष्ट अंतर राष्ट ये मुद्रा को जैने की IMF या बिस्व स्वात संगठन answer बताईगा क्या होने वाला है friends current of a question है और अच्छा question आपके लिए तो ये है option number B संयुक्त राष्ट ने ये टिकेट जारी किया था दिया टिकेट इसको बोलते हैं आगे दिखेंगे किस बौतिक मात्रा की इकाई पासकल नहीं है पासकल जो है इकाई है तो इकाई किस की नहीं है जड़त्व अगूण की दवाब की तनाव की या येंग का मापक friends पता है आपको इसमें से किस किस की इकाई नहीं है बोताना एक की इकाई नहीं है किसी की तो बाकी तीन की इकाई है तो friends option number 1 जड़त्व अगूण की इकाई नहीं है बाकी दवाब की काई है पासकल तनाब की है और यंग का मापंग भी है तो फ्रेंट्स जड़त्व की जो एकाई है वो पासकल नहीं है दवाब का पता है आपको पासकल में ही आप जो है दवाब को मापंग करते हैं आप जाने कि वो ही दवाब का मतलब हुआ, यंग का मापंग भी यही हुआ, आगे दिखेंगे, question number अगला, निमलिकित में से कौन input उपकरण का उधारण है, scanner, speaker, cd player, cd रहती है, cd प्रिंटर, तो cd जो रहती है, आपने देखियोगी, जो computer में भी रखती है, cd player में भी लखती थी, जैसे कि वो goal type की रहती है, उस पिर car की cd रहती है, आपको रताना, इसका answer क्या होने वाला है, बताइए क्या होने वाला है, इसका answer option number a, scanner जो है, एक input उपकरण जो है, वो है, क्या निमल कोश को लगाना है, बहुती simple सा type होता है, मतलब की, अगर s आ रहा है, तो s सभी में है, ये सभी को बता है, उसके बाद c आएगा, सभी को बता है, उसके बाद a है, तो a सभी को बता है, a के बाद इसके बाद बताएगा, मतलब आपको इसका answer बताना है, क्या आने वाला है, तो आंसर आएगा option number D, क्या आएगा option number D, ओके, अगला question दिखेंगे, निवन मैं से कौन सा वन्य जीप अभ्यारन यमना नदी के उपर है, निवन मैं से कौन सा वन्य अभ्यारन जो है यमना नदी के उपर है, ओखला पक्षी अभ्यारन, नफगड नाला पक्षी अभ्यारन, विंडवास वन्य अभ्यारन या खपरवास वन्य जीव अभ्यारन, तो आंसर आपका option A, ओखला पक्षी अभ्यारन, क्या है ओखला पक्षी अभ्यारन, अगला देखेंगे friends, प्रतीक बताना है आपको एक अंकित कुछ अंकित है साई फाई करके दिया है एस फाई करके दिया है आपको खंड ब्यास कहेंगे इसको गुलाकार ब्यास कहेंगे या बर्गार ब्यास कहेंगे या रेखिये ब्यास कहेंगे तो ये किस के लिए हमें दर्शाता है क्या दर्शाता ये बताना एक खंड ब्यास दर्शाता है गोलाकार ब्यास दर्शाता है या बर्गाकार ब्यास दर्शाता है या रेकिये ब्यास दर्शाता है पताएगा आंसर क्या होने वाला है फ्रेंट्स इसका अंसर है option B गोलाकार ब्यास बताता है S5 को हम गोलाकार ब्यास से अंकित करते हैं या उसको दर्साते हैं अगला question प्रशिद कल्पना लाजमी का निदन हो गया है वे किस पेसे से जुड़ी हुई थी या फिर उनका पेसा क्या था तो फिल्म निर्मिता थी निर्माता थी या अर्थ सास्त्री थी गाईका थी या अवीनेत्री थी ये current अफर कोशन है और बहुत ही important question होने वाला है आपके लिए इस वीडियो में आपको सभी प्रकार कोशन मिलेंगे current अफर जेके जीयस और थोड़े से reasoning के type के questions भी है तो friends इस वीडियो को देखना है इस लिए important क्योंकि आपको बहुत सारे जो chapter से clear हो रहे है अगर वीडियो अच्छी लग रहे है तो like कर दीजएगा इसका answer option number 1 क्या है film निर्माता थी कौन कलपना लाजमी जो थी वो एक film निर्माता थी अगला question देखेंगे Asia hockey championship trophy 2018 निर्माता थी निर्माता थी किस team ने जीता Asia hockey championship trophy जो 2018 थी बताना है किस ने जीता बंगलादेश, भारत, पागिस्तान या बी और सी यानि की भारत और पागिस्तान तो answer बताएगा क्या होने वाला है इसका answer होगा option number D यानि की भारत और पागिस्तान ने जीता Asia hockey championship trophy थी वो भारत और किस ने भारत और पागिस्तान B और C ने जीता आगे देखेंगे question number next संशेप में CSK का अर्थ क्या है CSK का अर्थ बताना है संकू, धारी, शाफ्ट, बेलनाकार, शाफ्ट, काउंटर, बोर, या काउंटर, संक answer है option number D counter, संक, इसको हम बोलते है friends I think ये वीडियो अच्छी लगी आपको comment करके बताएगा मुझे कैसी लगी हर वीडियो में अगर हर question में आगर आपको लग रहा है कोई doubt है, कुछ भी है, तो आप comment करके बता सकते हैं, और आपको comment करना ज़रूरी है, क्योंकि आपको बता चलेगा किस पिरकारी तयारी है वीडियो अगर पसंद आई तो friends like कर दिएगा वीडियो को, और इस वीडियो को जितना हो से को उतना शेर कीजिए friends के साथ में बताईए किस पिरकार कोशन और क्या type है, अगर आपको type वीडियो अच्छे लग रही है तो friends like करिएगा, share करिएगा और वीडियो के निच्चे अगर सब्सक्रिशन बटन आभी red दिखा रहा है, उसे दबा दीजे, उसके बाद आएगा bell का इकन उसे बदाएगा, जिसे का जिनी वीडियो की notification वो आपको torrent मिल जाएगी, friends हो सकता है, मैं एक दिन में दो वीडियो डाल सकता हूँ या एक वीडियो भी डलेगी, तो daily एक वीडियो तो डलेगी friends तो आप bell का इकन दबा के रखिएगा, जिसे का जिब भी मैं वीडियो डलू हूँ उसका notification आपको मिल जाए, thank you friend watching this video, और best of luck आपके exam के लिए